और
लेकिन रवीश, जब आपने अर्चना कॉम्प्लेक्स की जो दहलीज है उससे जब अपने पैर निकाले और बाहर जब गए, उसके बाद क्या आपकी डॉक्टर रॉय या राधिका रॉय से कुछ पर्सनली फोन पर बातचीत हुई, कुछ आपने अपनी मन की बात उनसे शेयर की, आ, या अभी तक कोई बात नहीं?
बात करने की नहीं। नहीं, बातचीत तो होती ही रहती है उनसे, लेकिन मन की बात मैंने शेयर नहीं की उनसे। छोड़ने के बाद आ, आ, उन्हें पता है कि मेरा जीवन कैसा हो गया होगा, उन्हें ठीक ठीक अंदाज़ा है। तो मैं खुद बहुत सारे हज़ारों मैसेजेस और फ़ोन कॉल अटेंड करने में व्यस्त हो गया, तो कभी ना कभी तो बातचीत होगी। उन, उनके प्रति मेरा बड़ा आदर है। आ, वो एक, उन्होंने कभी नहीं कहा मुझे कि ये चीज़ अच्छी है तो करनी चाहिए। ये भी एक एडिटोरियल इंटरफेरेंस का तरीका है। और जब मैं ये बात बताता हूँ आप यकीन नहीं करेंगी, मेरे पास कोई ऐसा, कोई भी ऐसा ऑफ रिकॉर्ड या ऑन रिकॉर्ड उदाहरण नहीं है कि मैं कहूँ कि डॉक्टर Prannoy Roy ने मुझे ऐसा करने के लिए कहा था या ऐसा करने से मना किया था। ये इतने साल करने के बाद मैं उनके बारे में ये डॉट बता सकता हूँ, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। ये भी कि अगर आप रिकॉर्ड देखें तो मैंने ज्यादा ना कहा है किसी भी तरह, हालांकि उन्होंने कभी कहा ही नहीं कि आप ये करें या ये बहुत अच्छा है तुम्हारे लिए, तुम्हारी इमेज से मैच करता है तो ये करना चाहिए। काम को लेकर मुझे क्या करना चाहिए, हमारे और उनके बीच में किसी प्रकार का कोई कम्युनिकेशन नहीं जब से मैं प्राइम टाइम कर रहा हूं। तो ये एक ये फैक्ट बात है और ये बात मुझे कहनी पड़ेगी, क्योंकि अगर मैं ये नहीं कहूंगा, ऐसा नहीं है कि मेरे एनडीटीवी में बहुत ही सुंदर अनुभव रहे हैं, बहुत बुरे अनुभव भी हैं।
रवीश जी।
वो बात ये जानते हैं कि वो कभी ना कभी कह देगा, कभी ना कभी कहेगा, वो उन्हें पता है। लेकिन ये बात भी सही है कि मुझे डॉक्टर Prannoy Roy ने कभी नहीं कहा कि तुम्हें क्या करना है। ये जरूर ये था कि उनका उन, उन लोगों का फैसला था कि मुझे प्राइम टाइम करना चाहिए। प्राइम टाइम में मुझे क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये उनका बिजनेस कभी नहीं रहा।